आज की कहानी एकता का बल। एक जंगल था। उस जंगल में पांच हिरन साथ साथ रहती थीं। पांचों में बड़ी दोस्ती थी। पांचों साथ में घास चरती, साथ में पानी पीने जाती, जहां जाती सब साथ में रहती। उनमें बड़ी एकता थी। वे सब आपस में बड़े प्रेम से रहती थीं। खासियत यह थी कि उनमें कभी आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ। एक शेर उन पांचों को बड़े ध्यान से देखा करता था। हमेशा घात लगाकर बैठा रहता था। सोचता था कि कब उनका शिकार करे। शेर हमेशा उनका शिकार करने की सोचा करता था। एक दिन उस शेर ने उन पर आक्रमण कर दिया। सबने मिलकर शेर को खदेड़ दिया। शेर डर के मारे किसी भी हिरन का शिकार नहीं कर पाया। शेर ने कई दिन तक उन हिरनों का शिकार नहीं किया, लेकिन बदले की आग उसके मन में जल रही थी। बस मौके के इंतजार में था कि कब शेर अपने अपमान का बदला ले। हमेशा इसी इंतजार में रहता था कि कब मौका मिले और इनमें से एक एक हिरन को दबोच ले। इसी उथल पुथल में शेर ने हिरनों के इंतजार में कई दिन गुजार दिए। आखिर वह दिन आ गया। बहुत पुरानी कहावत है कि चार बर्तन होंगे तो बजेंगे ही। किसी बात को लेकर पांचों हिरनों में झगड़ा हो गया। पुरानी मित्रता टूट गई। सभी अलग अलग रहने लगीं, अलग अलग घास चरने लगीं। शेर ने एक एक कर सबको मार डाला। इस प्रकार उनकी एकता का बल टूट चुका था और शेर ने अपना बदला ले लिया था। इसीलिए कहा गया है कि सच में एकता में बल है। हमें अपने मित्रों से आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए और कभी भी लड़ाई नहीं करनी चाहिए। धन्यवाद।